है रॉकिंग रेनाटस फ्रेंड्स। आज हम बात करने वाले हैं Retail के बारे में, क्योंकि Retail एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे business का। हमारा जो business है वो प्रोडक्ट्स का business है। हम प्रोडक्ट्स के जरिए ही लोगों तक पहुंचते हैं। हमारा टीम बनाने का काम तो है, लेकिन टीम बनाएंगे हम कैसे? टीम बनाने के लिए हमें कोई जरिया चाहिए, कोई माध्यम चाहिए, और वो माध्यम ये प्रोडक्ट्स हैं, और जो कि बहुत जबरदस्त मीडियम है और बहुत जबरदस्त तरीका है। आप जब किसी को प्रोडक्ट्स देते हैं तो वो प्रोडक्ट ही माध्यम बनता है उसको इस business से प्रभावित करने का और उसका इस business में जुड़ने का। ये कड़ी है जो जो प्रोडक्ट्स जो कड़ी का काम करते हैं। जब कोई प्रोडक्ट से प्रभावित होता है, जब कोई प्रोडक्ट की क्वालिटी से संतुष्ट होता है, जब कोई किसी को कोई निर्दिष्ट लाभ मिलता है प्रोडक्ट से, तो वो प्रोडक्ट से खासा प्रभावित होता है और इस कंपनी से जुड़ना चाहता है। प्रोडक्ट्स के बारे में Retail किस तरह से करें और Retail में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, Retail हमें मार्केटिंग प्लान क्या कहना चाहता है Retail के बारे में, इसके बारे में हम समझेंगे। एक ऐसा business जिसमें Retail कस्टमर्स ही ना हो, वो एक्चुअली business ही नहीं है। क्योंकि आप किसी भी business की बात करें, चाहे कोई बिल्डिंग बना रहा है, बहुत ऊंची ऊंची इमारतें बना रहा है, लेकिन अगर वो ऊंची इमारतों में जो फ्लैट बना रहा है, उन फ्लैट को अगर बेच ना पाए, क्योंकि उसका तो वही प्रोडक्ट है, अगर वो उसकी Retail ना हो, उसके प्रोडक्ट्स ना बिके, तो उसका बिल्डिंग का धंधा चलेगा क्या? चाहे वो बिल्डिंग का कंस्ट्रक्टर हो, उसकी बिल्डिंग का काम नहीं चलेगा अगर वो अपने बनाए हुए फ्लैट्स को बेच नहीं पाता। अगर आप किसी भी business की बात कर लें, किसी भी business की, अगर मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं और मैं अपने लिए नए क्लाइंट्स नहीं लेकर के आ पा रहा, तो मेरा चार्टर्ड अकाउंटेंसी का काम शायद बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर मैं लॉयर हूं, अगर मैं नए लोगों को नहीं लेकर आ पा रहा, नए क्लाइंट्स नहीं ढूंढ पा रहा, तो एज ए लॉयर वो धंधा मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। सेम चीज किसी भी business में लागू होती है। अगर हम पेट्रोल भराने नहीं जाएंगे तो पेट्रोल पंप नहीं चल पाएंगे। अगर हम कपड़े लेने नहीं जा पाए नहीं जाएंगे, अगर हम में से हर कोई नहीं जाता तो कपड़े की सेल कम हो जाएगी और कंपनी को नुकसान होगा, और नुकसान होती हुई कंपनी लंबे समय तक नहीं चल सकती। अब क्या है कि अब अगर हर business के कुछ Retail कस्टमर होते हैं अगर, तो हमारे business के भी कुछ Retail कस्टमर होने चाहिए। हमारी जो आईआरडी का हमारा खुद का business है उसके Retail कस्टमर भी होने चाहिए। तो अब ये Retail कस्टमर होने से क्या फायदा और किस तरह से फायदा होता है, इसके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि मार्केटिंग प्लान हमें क्या कहना चाहता है। मार्केटिंग प्लान भी कहीं ना कहीं इशारों इशारों में हमें कह रहा है कि आप अगर Retail करते हैं तो आपका इस इस तरह से फायदा हो सकता है। वो हम समझते हैं थोड़ा कि वो किस तरह से होगा। एक तो कंज्यूमर स्पेंडिंग के बारे में बात करते हैं फ्रेंड्स। आज जिस भी आ, मतलब किसी का कोई भी काम चल रहा हो, किसी का कोई भी business चल रहा हो, वो business कंज्यूमर स्पेंडिंग के ऊपर ही चलता है। आज आप जिससे भी जो भी कुछ खरीद करके लेकर आ रहे हैं, वो उस चीज पर मुनाफा कमा रहा है।
आपने अगर किसी से ये पानी की बोतल ली है तो पानी की बोतल बेचने वाले ने आपसे मुनाफा कमाया है। अगर आपने ये ईयरफोन लिया है किसी से तो ईयरफोन बेचने वाले ने आपसे मुनाफा कमाया है। अगर आपने ये मोबाइल फोन लिया है तो मोबाइल फोन को बेचने वाले ने आपको मोबाइल बेचकर मुनाफा कमाया है। यानी कि लोगों का मुनाफा तभी हो रहा है जब आप कुछ उनसे खरीद रहे हैं, यानी कि कंज्यूमर की स्पेंडिंग के ऊपर ही उनका मुनाफा टिका हुआ है। अगर हमारे खर्च से अगर वो अमीर बन सकते हैं, अगर हमारे खर्च से उनकी इनकम हो सकती है, तो हमारे खर्च से खुद हमारी क्यों नहीं इनकम हो सकती? अगर हम किसी के खर्च से इनकम अगर कर सकें तो ये तो बहुत अच्छी बात होगी। और यहाँ पर अभी हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि हम खर्च से कैसे इनकम कर सकते हैं। इसके अलावा Retail का ऐसा कॉन्सेप्ट है कि अगर आप एक फिक्स कस्टमर बनाते हो, एक स्थायी कस्टमर बनाते हो, एक डेडिकेटेड कस्टमर बनाते हो, तो मेहनत एक बार है और इनकम बार बार है। लोग डायरेक्ट सेलिंग के साथ इसलिए भी जुड़ते हैं क्योंकि उनको पैसिव इनकम पसंद आती है, पैसिव इनकम उनको करनी होती है। लेकिन आप देखेंगे कि Retail में भी अगर आपने किसी को Retail कस्टमर बनाया है, अगर किसी को एलोस्टीन पसंद आया, किसी को नोवास्टीन पसंद आया, किसी को रेनेटस नोवा पसंद आया, तो ऐसे में क्या होता है कि वो बार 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 खरीदता है। तो उसको समझाने में मेहनत कितनी बार हुई थी? एक बार। लेकिन एक बार की मेहनत पे वो जो बार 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 खरीदता है, तो उसके बार बार खरीदने पर हमारे पास बार बार इनकम आती है, बार बार एक Retail इनकम आती है। और उसके लिए हम कहते हैं कि मेहनत एक बार और इनकम बार बार, मेहनत एक बार और इनकम बार बार, ये हम Retail से बहुत आसानी से स्थापित कर सकते हैं कि अगर कोई एलोस्टीन से ब्रश कर रहा है तो वो आज भी ब्रश कर रहा है और वो दस साल बाद भी ब्रश करेगा, तो जब जब ब्रश करेगा तब तब पैसे आएंगे। और अगर वो एक बार उसको हमने एलोस्टीन करने के लिए बताया है, एलोस्टीन कर के फायदे बताए हैं, एलोस्टीन के लिए उसे आ, कह लीजिए यूज करने के लिए प्रेरित किया है, तो वो जब जब एलोस्टीन यूज करेगा, समझाया हमने एक ही बार था, लेकिन वो हर महीने यूज कर रहा है, हर महीने यूज कर रहा है, हर महीने यूज कर रहा है, तो जब जब यूज कर रहा है तब तब हमारे पास पैसे आ रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि Retail इतना सुंदर business है कि लोगों के ब्रश करने से आपके पास पैसे आएंगे, लोगों के नहाने से आपके पास पैसे आएंगे, लोगों के शैम्पू करने से, लोगों के बॉडी वॉश करने से, लोगों के हैंड वॉश करने से आपके पास पैसे आएंगे। तो आप अंदाजा लगाइए, ये बहुत ताकतवर चीज है और ये बहुत ही अनसंग हीरो है, यानी कि एक ऐसी चीज है जो कि अमूमन बहुत ज्यादा ताकतवर लगती नहीं है, लेकिन बहुत सबसे ज्यादा ताकतवर यही चीज है, क्योंकि हर business कस्टमर्स के ऊपर टिका हुआ है। इनफैक्ट कस्टमर को कस्टमर बेस इसीलिए कहते हैं क्योंकि कस्टमर बेस ही बेस है। वो बेस के ऊपर कोई भी गिरता है तो बेस पे आके गिरता है, कोई भी छलांग लगाएगा तो बेस पे आके गिरेगा। तो आपका जो बेस है वो आपके कस्टमर से ही बनता है। तो आपको अपना कस्टमर का बेस बनाना है, क्योंकि मेहनत एक बार और इनकम बार बार यहाँ से हो सकती है। अब हम यहाँ पर समझते हैं कि फायदे क्या क्या हैं। आपको रनिंग एक्सपेंसेस मेंटेन करने में मदद मिलेगी जब आपको नेटवर्किंग इनकम आपकी नहीं बनी होगी। जब भी आप ज्वाइन करते हैं, ज्वाइन करने के बाद कुछ समय लगता है आपको business के बारे में समझने में, प्रोडक्ट्स के बारे में समझने में, अपने नेटवर्क बनाने की कोशिश करने में। किसी को नेटवर्क बनाने में दस दिन लगते हैं तो किसी को कभी कभी दस हफ्ते भी लग जाते हैं, किसी को दस महीने भी लग जाते हैं। तो नेटवर्क बनाना पहले सीखना पड़ता है कि नेटवर्क बनता कैसे है, नेटवर्क हम अपने लिए बनाएंगे कैसे, लोगों से बात क्या करेंगे, किस तरह से करेंगे। तो जिस दौरान आप नेटवर्क बनाना सीख रहे हैं उस दौरान आपके खर्चे तो रुकेंगे नहीं। खर्चे रुकेंगे क्या? खर्चे तो कभी नहीं रुकते। तो अगर उस दौरान खर्चे नहीं रुक रहे तो वो खर्चे आप कहाँ से करेंगे? क्योंकि बिजनेस में तो नेटवर्क, अगर आप सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ नेटवर्क की इनकम के ऊपर फोकस किए हुए हैं तो नेटवर्क इनकम तो जब आएगी तब नेटवर्क इनकम आएगी, लेकिन जब तक नेटवर्क की इनकम आती नहीं तब तक तो खर्च रुकने रुकता नहीं है। तो अगर खर्च नहीं रुकता तो उस समय का खर्च करेंगे कैसे? उस समय का खर्च आपकी Retail की इनकम से बड़ी आसानी से निकल सकता है कि आप अगर उस समय अगर आपका रनिंग एक्सपेंस मेंटेन नहीं कर पाएंगे तो आपको लगेगा कि यार यहाँ से आ तो कुछ नहीं रहा है, जा ही रहा है। तो आपको इस वजह से Retail का दामन थामना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आप Retail करते रहते हैं तो Retail से कुछ इनकम आती है, उसी से आपका मीटिंग में जाने का खर्चा, मीटिंग अटेंड करने का खर्चा, प्रोडक्ट को यूज करने का खर्चा, वो आपको Retail के इनकम से ही निकल जाता है। तो आपके ऊपर बर्डन नहीं आता, आपके ऊपर लोड नहीं आता। तो आप ये चेष्टा करें कि नेटवर्क की इनकम तो जब आएगी तब आएगी, लेकिन जब तक नेटवर्क की इनकम नहीं बन जाती, नेटवर्क की इनकम आना शुरू नहीं हो जाती, तब तक आप यहाँ पर Retail थोड़ी बहुत करते रहें। Retail क्या करने से, कितना करने से क्या फायदा होगा, ये हम लोग आगे चल के इस सेशन में जानेंगे। इसके अलावा एक स्टडी पर्सनल वॉल्यूम, एक स्टडी team volume बनाने में भी यहाँ पर बहुत मदद मिलती है हमें। कैसे? अगर आप पर्सनल वॉल्यूम स्टडी रखेंगे तो उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि आपका जो पर्सनल आईडी है आपकी, अगर उसके ऊपर रेगुलर बेसिस पे बिजनेस होता है तो आपके जिस साइड में भी कम वॉल्यूम होता है उस साइड के साथ वो मैचिंग होकर आपको इनकम आ जाती है। यानी कि आपके पर्सनल जो Retail है वो आपके थर्ड लेग की तरह काउंट होगी या वो भी मैचिंग के लिए काउंट होगी। तो जब मैचिंग के लिए काउंट होगी तब निश्चित तौर पे उससे आपको डेफिनेटली फायदा होगा, आपकी ज्यादा से ज्यादा मैचिंग आ पाएगी। और अगर पर्सनल वॉल्यूम के साथ team volume बनाने में भी Retail बहुत मदद करती है, क्योंकि अगर टीम में Retail की हैबिट आपने डाली हुई है, टीम में हर किसी के चार से पांच या आठ से या दस या पंद्रह या बीस कस्टमर हैं, तो पंद्रह बीस कस्टमर होने से क्या होगा, हर कोई आ, किसी को एलोस्टीन दे रहा है, किसी को नोवास्टीन दे रहा है, किसी को हैंड वॉश दे रहा है, किसी को हेयर क्लेंजर दे रहा है। तो इस तरह से क्या होगा कि टीम में खपत बढ़ती रहेगी। देखिए हमारा जो टर्नओवर है, टर्नओवर बढ़ेगा तो टर्नओवर के अनुसार अनुसार हमारा सीसी बढ़ेगा, सीसी बढ़ेगा तो हमारा रैंक बढ़ेगा। यही ना है, यही यही ना कॉन्सेप्ट है। अब क्या है कि सीसी को बढ़ाने के लिए हमें प्रोडक्ट की खपत को बढ़ाना पड़ेगा। जितनी ज्यादा प्रोडक्ट की खपत बढ़ेगी उतना ही ज्यादा हमारा रैंक बढ़ेगा, उतना ही ज्यादा हमारा सीसी बढ़ेगा और उतनी ही ज्यादा हमारे पास उतनी ही ज्यादा हमारे पास बोनस आएंगे, उतनी ही ज्यादा हमारी इनकम आएगी। तो हमारा ध्यान अगर प्रोडक्ट की खपत बढ़ाने पर रहे तो प्रोडक्ट की खपत तो दो तीन तरीके से बढ़ सकती है। या तो नेटवर्क बनाएंगे, नेटवर्क में प्रोडक्ट लोग यूज करेंगे तब खपत बढ़ेगी।
लेकिन नेटवर्क बनाएंगे तब वो लोग प्रोडक्ट यूज करेंगे। सबसे पहले तो उसे हम प्रोडक्ट यूज करते हुए नजर आने चाहिए। तो पर्सनल यूज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम पर्सनल यूज नहीं कर रहे हैं तो टीम में जो लोग जुड़ेंगे वो भी हमें देख रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि यार प्रोडक्ट यूज करने की जरूरत ही क्या है, हमारे अपलाइन तो कर नहीं रहे, हमारे अपलाइन तो हेयर क्लेंजर उनके घर पे तो है नहीं, हमारे अपलाइन के घर पे तो बॉडी वॉश है नहीं, बॉडी क्लेंजर है नहीं, हमारे अपलाइन के घर में तो हैंड वॉश है ही नहीं, हम हम क्यों प्रोडक्ट्स को लें। तो आप एक गलत कीर्तिमान स्थापित करते हैं ऐसा करके। इस वजह से आपको पर्सनल वॉल्यूम क्रिएट करना है, आपको पर्सनली प्रोडक्ट्स को यूज करने हैं। अगर आप रेगुलर बेसिस पे साल भर, दो साल या तीन साल से बिजनेस में हैं और अगर आप ये सारे प्रोडक्ट्स यूज करेंगे तो आप निश्चित तौर पे अपनी आईडी पे लेंगे और आपकी आईडी का बिजनेस हमेशा आगे बढ़ता रहेगा। सिर्फ 640 पे जाके रुक नहीं जाएगा, वो आगे बढ़ता रहेगा। और टीम को भी यही प्रेरणा मिलेगी, टीम को भी यही सीख मिलेगी, टीम के में भी यही डुप्लीकेशन होगा और टीम में भी टीम का वॉल्यूम बढ़ता जाएगा और जो लोग जुड़े हुए लोग हैं उनसे भी वॉल्यूम बढ़ता जाएगा। तो team volume और पर्सनल वॉल्यूम अगर आपका स्टेडी रहेगा तो इस <clears throat> इससे रैंक को मेंटेन करने में भी आपको काफी मदद मिलेगी। इसके अलावा एक ही डिस्ट्रीब्यूटर से मल्टीपल टाइम्स इनकम आप कर सकते हैं। जैसे अगर आप मान लीजिए कि आपने किसी को 40 बॉटल के साथ जोड़ा, यानी कि 640 सीसी के साथ जोड़ा, अब उसकी माइंडसेट में है कि 640 के बाद तो हमें कुछ करना ही नहीं है, तो ऐसे में क्या होगा, वो 640 के बाद कुछ करेगा नहीं। और अगर 640 के बाद नहीं करता तो उस एक बार जोड़े हुए व्यक्ति से आपकी भी एक ही बार इनकम आएगी। अब आप तो नेटवर्क क्यों कर रहे थे, नेटवर्क मार्केटिंग इसलिए कर रहे थे, डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन इसलिए कर रहे थे कि ज्वाइन कराए एक बार, इनकम आए बार बार, ज्वाइन कराए एक बार, इनकम आए बार बार। लेकिन यहां पर क्या हुआ, आपने जिसको जोड़ा उसने एक ही बार परचेज की और उसके बाद परचेज की ही नहीं। तो ऐसा करने पर क्या हुआ कि ज्वाइन कराए एक बार, इनकम भी आई एक ही बार, लेकिन अगर वो Retail पे ध्यान देते हैं तो जोड़ा आपने एक बार है, पर क्योंकि उनके भी 10, 15, 20 Retail कस्टमर्स हैं, तो ऐसा करने पर क्या फायदा होगा कि उनको आपने एक ही बार जोड़ा, लेकिन उनके Retail कस्टमर से, क्योंकि उन्होंने Retail कस्टमर्स बनाए थे, आपके पास इनकम बार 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 बार, हर महीने, हर हफ्ते, हर हर दिन आपके पास वहां से इनकम आना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि उनके Retail कस्टमर्स हैं। आपको एक ही डिस्ट्रीब्यूटर से, ए, एक ही आईआरडी से आप बार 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 इनकम कर सकते हैं अगर आपने Retail की हैबिट डाली हुई है तो। इसके अलावा आ, कम संख्या में लोगों से आप बड़े रैंक को अचीव कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? आप मान लीजिए अगर आपके साथ 10 लोग ए टीम में है और 10 लोग बी टीम में है और हर किसी के पास 20-20 कस्टमर है और 20-20 कस्टमर उनसे सारे के सारे प्रोडक्ट्स लेती हैं, तो ऐसा करने पर आप देखेंगे कि आप मात्र 10 लोगों से, मतलब 10 लोग, 10 लोग, 20 लोगों से आप एग्जीक्यूटिव रैंक को बहुत हेल्दी तरीके से मेंटेन कर पाएंगे। और क्योंकि वो उनके फिक्स कस्टमर है, क्योंकि उनके रेगुलर कस्टमर्स हैं, इसलिए वो प्रोडक्ट यूज करना बंद नहीं करेंगे और आपका वॉल्यूम नीचे आएगा नहीं। तो आप कम लोगों से ही, क्योंकि आमतौर पे अगर आप अपने बिजनेस को निकाल के देखेंगे तो ज्वाइनिंग वाले लोगों की संख्या बहुत ज्यादा होगी, लेकिन रैंक अचीवर्स की संख्या काफी मुकाबले में कम भी हो सकती है। वो आप किस तरह से बिजनेस बिल्ड करते हैं इसके ऊपर भी निर्भर करता है। तो यही बात है कि आप कम लोगों से एक बहुत बड़े अच्छे रैंक को अचीव भी कर सकते हैं और मेंटेन भी कर सकते हैं अगर आप Retail का दामन थामे तो। ये आ, मतलब ये यूनिवर्सल ट्रूथ वाली मैं बात कर रहा हूँ। साथ ही साथ आपको फोर परसेंट से एट परसेंट आप तेजी से पहुंच पाएंगे। मार्केटिंग प्लान हमें कहता है कि जैसे जैसे हम अपनी पर्सनल पर्सनल परचेजेस को बढ़ा देते हैं, जैसे हम थर्टी टू सीसी के साथ के बाद नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स के बाद हंड्रेड एंड सिक्सटी, हंड्रेड एंड सिक्सटी के बाद टू एटी एट और टू एटी एट के बाद सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी सीसी अगर पर्सनल आईडी पे कर लेते हैं तो पर्सनल आईडी तो फिर हमें परसेंटेज जो है टर्नओवर बोनस का वो चार परसेंट के बाद फाइव परसेंट, पांच के बाद छह, छह के बाद सात और सात के बाद आठ परसेंट का टर्नओवर बोनस हमें मिल सकता है। अब आप खुद ही सोचिए कि चालीस बॉटल अगर आप एक साथ लेंगे तो चालीस बॉटल एक साथ तो खा नहीं जाएंगे, एक साथ चालीस बॉटल तो खा नहीं सकते। ये अगर मान लीजिए आप थोड़ा इम्यूजेंट लेते हैं, थोड़ा काया काड़ायु लेते हैं, थोड़ा जैंत प्रो लेते हैं, चार पांच फ्लेवर और चार पांच आप लेते हैं नोवा, और हर प्रोडक्ट तीन चार तीन चार करके लेते हैं, उस सूरत में भी आप सारे के सारे प्रोडक्ट्स सारी की सारी क्वांटिटी में एक साथ इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में मार्केटिंग प्लान आपको इशारों इशारों में ये कह रहा है कि अगर आप उस छह सौ चालीस का प्रोडक्ट जो आपने लिया उसको अगर आप धीरे धीरे करके Retail कर देंगे, धीरे धीरे करके और लोगों तक पहुंचा देंगे, तो आप जल्दी से जल्दी छह सौ चालीस भी कर पाएंगे और जल्दी से जल्दी वो पैसा लिक्विडेट होकर आपके पास वापस आ जाएगा। अगर आपने मान लीजिए अगर छह सौ चालीस किया हुआ है तो छह सौ चालीस एक बार करने से आपका कुछ पैसा लगा, लेकिन अगर आप Retail कर रहे हैं तो वो Retail कस्टमर के पास Retail प्रोडक्ट गया और आपके पास पैसे वापस आ गए। <clears throat> तो अगर आप छह सौ चालीस सीसी करने के दौरान अगर आप Retail कस्टमर से छह सौ चालीस करते हैं तो आपके लिए फायदा ज्यादा, बहुत ज्यादा पैसे भी साथ साथ के साथ नहीं लगेंगे। और इसके साथ एक फायदा यह भी होगा कि आपके कुछ कस्टमर्स बनने की वजह से वो छह सौ चालीस पे वो गाड़ी रुकेगी नहीं, वो धीरे धीरे आगे बढ़ती जाएगी, वो धीरे धीरे और सीसीज आते आते जाएंगे आपके पास और धीरे धीरे आपकी इनकम। और देखिए ये जो कस्टमर्स बनाने की बात है, इससे एक फायदा ये भी होता है कि ये हमारे बिजनेस के बीज हैं। आप ध्यान से सुनिए मैं जो बोल रहा हूं, कस्टमर्स हमारे बिजनेस के बीज होते हैं। हर बीज पौधे का रूप नहीं लेता और हर पौधा वृक्ष का रूप नहीं लेता, हर पौधा बड़े पेड़ का रूप नहीं लेता। ठीक उसी तरह से जब हम कस्टमर्स बनाते हैं, जब हम अलग अलग लोगों को कस्टमर्स बनाते हैं, तो बहुत सारे कस्टमर्स उनमें से आगे चल के डिस्ट्रीब्यूटर्स बन सकते हैं, बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स आगे चल के बहुत सक्सेसफुल डिस्ट्रीब्यूटर बन सकते हैं। ठीक उसी तरह से आप जितने ज्यादा कस्टमर्स बनाएंगे उतने ही ज्यादा चांसेस हैं कि वो लोग प्रोडक्ट से संतुष्ट हो पाएंगे। और जो लोग प्रोडक्ट से संतुष्ट होते हैं, प्रोडक्ट की गुणवत्ता से संतुष्ट होते हैं, प्रोडक्ट की क्वालिटी से संतुष्ट होते हैं, प्रोडक्ट से उनको लाभ मिलता है, वो लोग ही इस बिजनेस में आगे जाकर बहुत अच्छे सक्सेसफुल हो सकते हैं, क्योंकि उन्हें लाभ मिल चुका है, क्योंकि उन्हें फायदा मिल चुका है, क्योंकि उनको विश्वास आ चुका है प्रोडक्ट के ऊपर। आप मान लीजिए अगर किसी को विश्वास नहीं है प्रोडक्ट के ऊपर और आपने उनको डिस्ट्रीब्यूटर बनाया, डिस्ट्रीब्यूटर बनने के बाद भी उन्हें विश्वास नहीं है, तो काम नहीं चलेगा। आपको कुछ Retail कस्टमर्स बनाने हैं और वो आपके बीज का काम करेंगे, आपको परसेंटेज तेजी से आगे जाएगा। आप सोचिए कि आपके साथ जितने भी लोग जुड़े हैं, अगर हर कोई Retail करेंगे तो जल्दी से जल्दी वो 640 सीसी तक पहुंच सकते हैं। आप खुद ही सोचिए कि अगर कोई सिर्फ नोवा यूज कर रहे हैं और अगर घर में वो है, उनकी वाइफ है और वो दोनों लोग नोवा यूज कर रहे हैं, तो महीने में दो बॉटल यूज होगी एक महीने में, तो यानी कि उनको 40 बॉटल यूज करने में 20 महीने लग जाएंगे। यानी कि जो भी वो मेहनत उस 20 महीनों में करेंगे उनको 8% नहीं मिलके 7 या 6 या हो सकता है उससे कम मिले। मेहनत उन्होंने पूरी की है, लेकिन उस उसी मेहनत के ऊपर उनको परसेंटेज मिलेगा कम। क्यों? क्योंकि उन्होंने कह लीजिए दो दो बॉटल करके यूज कर रहे हैं वो। अगर उन्होंने 640 एक साथ भी कर लिया है तो एक साथ तो 640 यूज नहीं कर सकते। 640 सीसी का प्रोडक्ट यूज करने के लिए अगर सिर्फ रेनाटस नोवा लिया है तो 20 महीने लग जाएंगे, आप अंदाजा लगाइए। तो आप 20 महीने के अंदर अंदर आप आप 20 महीने क्यों, 20 दिन के अंदर, या कह लीजिए और ज्यादा थोड़े ले लेते हैं 4 हफ्ते या 5 या 6 हफ्तों के अंदर अंदर आप सारी की सारी Retail करके वो वो कैश आप दोबारा अपने पास ले सकते हैं। बहुत आसान है। और आपको ये Retail की मास्टर क्लास के बाद आपको समझ में भी आएगा कि किस तरह से आप ये कर सकते हैं। आप ज्यादा से ज्यादा कैश रिवॉर्ड और अवार्ड और बोनसेस अचीव कर सकते हैं। कैश रिवॉर्ड एंड अवार्ड आपको अचीव करने के लिए क्या करना पड़ता है? आपको किसी भी 12 सप्ताह में 6 सप्ताह किसी रैंक को मेंटेन करना पड़ता है। अब रैंक को मेंटेन तो तब करेंगे जब नीचे जो कस्टमर्स हैं, नीचे जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, नीचे जो आपके टीममेट्स हैं, नीचे जो आपकी टीम है, वो वो बेसिकली जो आपका वॉल्यूम हो रहा है, जो खपत हो रहा है, उसको मेंटेन कर पाएगी। और मेंटेन तब तभी कर पाएंगी जब ऑर्गेनिकली होंगी, जब नेचुरली होंगी। और कस्टमर बेस के साथ ये चीज बहुत ही नेचुरली हो सकती है। अगर आपने, अमूमन देखा जाता है कि किसी सप्ताह आपने 640 की ज्वाइनिंग करा दी, किसी सप्ताह 288 की करा दी, किसी सप्ताह आपने 160 की करा दी, तो जिस सप्ताह आपके हाई वैल्यू की ज्वाइनिंग आई है उस सप्ताह तो आपकी आपका रैंक ऊंचा रहता है, लेकिन जिस सप्ताह हाई वैल्यू की ज्वाइनिंग नहीं आती उस सप्ताह रैंक नीचे हो जाता है। तो ऐसे में क्या है, बहुत उतार चढ़ाव, बहुत उतार चढ़ाव होता है। कभी डायरेक्टर वन वन हंड्रेड तो कभी डायरेक्टर वन थाउजेंड, सेम आईडी का फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा होता है।
अगर आप rewards, awards and cash bonus लेना चाहते हैं तो Retail का दामन आपको थामने से आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि आपका जो रैंक है बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं करेगा, आप रैंक को मेंटेन कर पाएंगे और हर लेवल के कैश रिवॉर्ड और अवार्ड और बोनसेस आप ले पाएंगे। साथ ही साथ आप डिजर्विंग टीममेट्स की मदद भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपकी टीम में कोई है जो बहुत मेहनत कर रहा है, लेकिन उसका किसी कारणवश Retail नहीं हो पा रहा है या किसी कारणवश वो आगे नहीं बढ़ पा रहा, और आपने बहुत सारे Retail कस्टमर्स बनाए हुए हैं पहले से, तो आप क्या कर सकते हैं, उन Retail कस्टमर्स में से एक उनको दे सकते हैं ताकि वो उनकी Retail की जो इनकम उनके पास आएगी, इससे उनकी मदद हो पाए, उनके उनका खर्चा मेंटेन हो पाए। और आप हर किसी को कैश से ही मदद नहीं करते, हर किसी को पैसा देके, हर किसी को प्रोडक्ट देके मदद नहीं करते, आप उनको सिखा के भी मदद कर सकते हैं। आप उनको business का कोई तरीका हो, कोई प्रोसेस हो, कोई कोई टिप्स एंड ट्रिक्स हो, वो दिखा के आप business में उनको आगे बढ़ा सकते हैं, उनकी मदद डेफिनेटली कर सकते हैं। और उनको इस तरह से कस्टमर देकर भी आप उनकी मदद कर सकते हैं। अगर आपके पास बहुत सारे कस्टमर्स हैं, उनके पास बिल्कुल नहीं है, तो आप एक, एक आधा कस्टमर उनको भी दे सकते हैं। लेकिन देंगे तो तब जब आपका खुद के कस्टमर्स होंगे। जब आपके खुद ही के कस्टमर्स नहीं होंगे तो, तो कैसे होगा? आपकी कोई दुकान है और उसके कस्टमर्स ही नहीं है, आपकी जो आईआरडी है उसके कोई कस्टमर्स ही नहीं है, तो फिर वो कैस, किस तरह का business हुआ भाई भाई साहब। तो अभी क्या है, पर्सनल Retail जो है वीकर में काउंट हो जाएगी, जिसकी वजह से आपके अप्रोप्रिएट बोनस यानी कि आपके बोनस को बैलेंस करने में, रैंक को मेंटेन करने में वो ज्यादा से ज्यादा मदद हो पाएगी। उससे मैं पहले भी बोला हूं। इसके अलावा when we do profitable retail only then our team can duplicate it. देखिए, आप इस business में कितना कमा रहे हैं, चलिए आपका बोनस कितना, देखिए दो दो तरह की इनकम होती है, एक एक नेट इनकम होती है और एक ग्रॉस इनकम होती है। ग्रॉस इनकम होती है कि कितना पैसा आया, और नेट इनकम होती है कि बाद में कितना सारे खर्चे को हटाकर कितना पैसा बचा। तो आप business को करने के लिए जो खर्चे कर रहे हैं, चाहे वो मीटिंग में जाने के वो खर्च हो, चाहे वो कोई किताब खरीदने का खर्च हो, या अपने आप को ग्रूम करने का खर्च हो, या प्रोडक्ट्स लेने का खर्च हो, तो ये सारे खर्च को हटाने के बाद आपके पास जो इनकम बचती है वही एक्चुअली आपकी इनकम है। मान लीजिए अगर आप आठ हजार रुपए आपका खर्च है और दस हजार रुपए इनकम है आपकी, तो एक्चुअली तो आपकी इनकम दो ही हजार रुपए हुई। अब आप दस हजार की इनकम दिखाएंगे तो दस हजार की इनकम देख के लोग प्रभावित कैसे होंगे? क्योंकि लोगों को दिख रहा है कि ये तो इसकी वेशभूषा से, इसके हाव भाव से नहीं लग रहा है कि ये ज्यादा इनकम करता है। क्योंकि आज जिसकी ज्यादा इनकम होती है लोग उससे प्रभावित होते हैं, स्वाभाविक सी बात है। तो आप अगर अपने अपनी नेट इनकम को, अपनी profitability को बढ़ाने की चेष्टा करेंगे तो बहुत आसान रहेगा आपके लिए इस business में लोगों को जोड़ना। और business में profitability आप Retail से बढ़ा सकते हैं, क्योंकि retail is equal to profitability and network is equal to security. Network से आपकी सिक्योरिटी आती है, टाइम फ्रीडम आती है, आपको रिकॉग्निशन आता है, लेकिन Retail से आपकी profitability आती है। तो Retail अगर आप प्रॉफिटेबल नहीं है तो इस अब मान लीजिए मैं आठ हजार और दस हजार की बात कर रहा हूं, अगर आप अस्सी हजार रुपए, एक लाख रुपए कमा रहे हैं और अस्सी हजार रुपए आपका खर्च है, तो आपकी एक्चुअल इनकम बीस हजार रुपए ही है।
business को करने के लिए जो खर्च कर रहे हैं उसको आप अपनी इनकम से हटाकर देखिए, जो आ रहा है, जो आंकड़ा आ रहा है वही एक्चुअली आपकी नेट इनकम है, वही आपका वही आपका प्रॉफिट है। तो आपको प्रॉफिट की संख्या को बढ़ाना है। इनकम की संख्या तो बढ़ेगी, लेकिन आपको प्रॉफिट की संख्या को भी बढ़ाने के ऊपर ध्यान देना है, और प्रॉफिट की संख्या Retail से बहुत आसानी से बढ़ सकती है, तो आप Retail के ऊपर ध्यान दीजिए। इसके अलावा Retail की इनकम जो है सेवरल टाइम्स कर सकते हैं, एक सप्ताह में जितनी बार चाहे उतनी बार कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए, अगर आपकी कोई मशीनरी बनाने की फैक्ट्री है, मशीन बनाने की फैक्ट्री है, और वो मशीन को बनाने में छह महीने लगते हैं, तो आपको पूंजी निवेश पहले करना पड़ेगा, फैक्ट्री में लेबर लाना पड़ेगा, फैक्ट्री खोलनी पड़ेगी, परमिशन लेनी पड़ेगी, दुनिया भर का तामझाम करना पड़ेगा। हो सकता है छह महीने सारे प्रोसेस में लग जाए, छह महीना मशीन को बनने में लग जाए, फिर छह महीना मशीन को आ, क्या बिकने में लग जाएगा, फिर हो सकता है और चार पांच महीने मशीन को ग्राहक तक पहुंचने में लग जाएगा। तो आपने जो पूंजी निवेश दो साल पहले किया था, हो सकता है, और फिर क्रेडिट पीरियड भी होता है, तो आपको तकरीबन तकरीबन दो साल बाद वो प्रोडक्ट के पैसे मिलेंगे। तो आपने पैसे लगाए और पैसे का जो मेहनताना है या जो प्रॉफिट है वो आपको दो साल बाद मिलेगा। लेकिन आप अगर न्यूज़पेपर का धंधा कर रहे हैं, न्यूज़पेपर का, तो न्यूज़पेपर आज आपने खरीदा, आज आपने बेचा, आपके पास पैसे आ गए। फिर आपने जो पैसे आपके पास आए उसी से फिर कल फिर से न्यूज़पेपर खरीदा और फिर से आपने बेचा, फिर से पैसे आ गए, प्रॉफिट भी आ गया और आपका जो प्रिंसिपल था वो भी आ गया। अब आपने उसी पैसे से फिर न्यूज़पेपर खरीदा। ऐसा आप महीने में तीस बार कर सकते हैं, थर्टी टाइम्स। यानी कि आपकी जो रोलिंग है, आपकी जो टर्नओवर है, वो बार बार हर दिन, हर महीने, हर सप्ताह, हर दिन, हर दिन में दो बार तीन बार हो सकती है। आप कई बार इनकम कर सकते हैं। Retail की इनकम अगर आपने सुबह Retail की है तो सुबह इनकम आ जाएगी जी, और अगर आप शाम को इनकम Retail करते हैं तो शाम को इनकम आ जाएगी। अगर आप दोपहर में इनकम Retail करते हैं तो दोपहर में इनकम आ जाएगी। जितनी बार Retail करेंगे उतनी बार इनकम आएगी। हम क्या करते हैं, हम सिर्फ सप्ताह में एक बार का इंतजार करते हैं, इनकम कब आएगी, इनकम कब आएगी। आप सिर्फ एक इनकम के ऊपर क्यों निर्भर करते हैं? हम लोगों को कहते हैं कि आप एक इनकम के ऊपर निर्भर मत रहिए, आप मल्टीपल इनकम बनाइए, लेकिन खुद हम सिर्फ टर्नओवर बोनस के ऊपर बैठे हुए हैं। आपको टर्नओवर बोनस अच्छी बात है, टर्नओवर बोनस आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जितने ज्यादा चक्के आप अपनी फाइनेंशियल गाड़ी में लगाएंगे, जितने ज्यादा सोर्सेज ऑफ इनकम आपके होंगे, उतनी ही ज्यादा आपकी इनकम होगी, जिसमें Retail एक बहुत ही ताकतवर इनकम है। अभी क्या है कि Retail इनकम कस्टमर्स जो हैं can sell team development bonus में जो हमको रेनाटस नोवा मिलता है, वो अगर हमारे पास कस्टमर्स हैं तो हम उन कस्टमर्स को ही दे देंगे, कैश हो जाएगा हमारा। अमूमन क्या होता है कि अगर हमारे पास कस्टमर नहीं है तो वो हमें खाना पड़ता है, मजबूरी है भाई, खाएंगे नहीं तो करेंगे क्या, कस्टमर तो है ही नहीं। लेकिन अगर आपके पास पहले से कस्टमर है तो क्या फायदा होगा? आप वही टीम डेवलपमेंट बोनस में जो आपको मिला है वो आप कस्टमर को, कस्टमर को थोड़ी पता आपको फ्री में मिला है, आपने कस्टमर को दिया और वो पैसे आ गए आपके पास। तो एक्चुअली आपका जो टीम डेवलपमेंट बोनस है उसको भी आपने कैश में कन्वर्ट कर लिया। क्यों? आपके पास कस्टमर थे इसलिए। तो कस्टमर होने के क्या क्या फायदे? देखिए, मार्केटिंग प्लान आपको इशारों इशारों में बोल रहा है, कैश अवार्ड्स एंड रिवॉर्ड्स में भी आपको बोल रहा है Retail कीजिए तो स्टेबल रहेगा, 640 करिए, 640 करेंगे तो स्टेबल रहेगा। क्योंकि कंपनी को पता है कि हमारे प्रोडक्ट्स की इतने ताकतवर प्रोडक्ट्स हैं, इतने जबरदस्त रिजल्ट वाले प्रोडक्ट्स हैं कि जब 640 के प्रोडक्ट अगर वो किसी को खिला देगा या चार आठ दस लोगों पंद्रह लोगों को, को यूज करा देगा तो उसका रिजल्ट आना या उसका प्रोडक्ट का रीसेल रीऑर्डर आना बंद ही नहीं होगा। और जब बंद ही नहीं होगा तो उसके ऊपर कोई प्रेशर भी नहीं आएगा और, और Retail भी चलती रहेगी। तो ये कंपनी का मकसद था। लेकिन आप हो सकता है अभी तक इस चीज से अवगत नहीं थे, पर कोई बात नहीं, ये ट्रेनिंग आपको अवगत करने के लिए है। तो आप टीम डेवलपमेंट बोनस जो है उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं अगर आपके कस्टमर्स हैं तो। National life time achievement, international life time achievement award भी आप एक रैंक को रेगुलर बेसिस पे मेंटेन करते हैं तो ही आपको ये मिलता है। तो आप ये भी Retail की मदद से बड़ी आसानी से अचीव कर सकते हैं। <clears throat> इसके अलावा Retail कस्टमर बेस जब हम बनाते हैं तो हमको कस्टमर से feedback मिलता है कि प्रोडक्ट खा के उसको कैसा लगा, कैसा रिजल्ट आया। तो जब वो हमें बताता है तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ यार ये प्रोडक्ट तो बहुत अच्छा है <clears throat> क्योंकि हमने जिसको दिया था वो बड़ी अच्छी बातें कर रहा है प्रोडक्ट के बारे में। तो प्रोडक्ट से रिजल्ट आता है तो हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है। और जैसे जैसे हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, ये कॉन्फिडेंस ही हमारा मेन कैपिटल है business में। जितना ज्यादा कॉन्फिडेंस होगा उतना ज्यादा business होगा। तो आप देखिए कि बड़े जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो ज्यादा business इसलिए कर पाते हैं क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस ज्यादा है। उनको कोई भी ऐसे वैसे सवाल पूछता है तो वो डट कर सामना करते हैं, भाग नहीं खड़े होते, क्योंकि उनका कॉन्फिडेंस ज्यादा है। तो कॉन्फिडेंस ज्यादा कैसे आएगा? जब आप ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स बनाएंगे और कस्टमर्स से जब आप feedback लेंगे कि प्रोडक्ट कैसा लग रहा है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग आपको बताएंगे कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, प्रोडक्ट से बहुत बेनिफिट हो रहा है, प्रोडक्ट से ये फायदा वो फायदा। तो जैसे जैसे लोग आपको अच्छा feedback देंगे, आपका खुद का मनोबल बढ़ेगा, आपका खुद का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और जब आपका खुद का कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो आपका business के अंदर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ने की वजह से आपका रैंक और बहुत सारी चीजें आपकी धीरे धीरे बढ़ती चली जाएगी। इसके अलावा एक सेटिस्फाइड कस्टमर एक बेस्ट एडवर्टाइजमेंट होता है। फिलिप कोटलर, उन्होंने कहा है कि संतुष्ट ग्राहक ही सबसे अच्छा एडवर्टाइजमेंट है, संतुष्ट ग्राहक ही सबसे अच्छा प्रचार है। तो आप जब किसी कस्टमर को सेटिस्फाइड कर सकते हैं प्रोडक्ट के साथ, तो वो खुद ही आपका जाने अनजाने में प्रचार करता है कि ये प्रोडक्ट मैं यूज कर रहा हूँ, बहुत अच्छा है। और जब एक संतुष्ट ग्राहक को डिस्ट्रीब्यूटर में कन्वर्ट करना बहुत आसान है, क्योंकि प्रोडक्ट के साथ तो उसका अच्छा रिश्ता हो गया है, प्रोडक्ट को तो पहचान गया, प्रोडक्ट से फायदा मिल चुका है, कंपनी का ब्रांड वैल्यू उसके दिमाग में स्टैब्लिश हो चुकी है, तो उसको एक डिस्ट्रीब्यूटर में कन्वर्ट करना बहुत आसान है।
एक फ्रेश व्यक्ति को डिस्ट्रीब्यूटर बनाने के मुकाबले, क्योंकि अगर आप किसी फ्रेश व्यक्ति को डिस्ट्रीब्यूटर भी बनाते हैं तो जब तक उस फ्रेश व्यक्ति को प्रोडक्ट के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं आ जाएगा तब तक वो किसी से बता तो पाएगा नहीं। तो जिसको प्रोडक्ट के ऊपर कॉन्फिडेंस है, जिसको रिजल्ट आ चुका है, उसके ऊपर फोकस करना ज्यादा आसान है, उसको डिस्ट्रीब्यूटर बनाना बहुत आसान है। इसके अलावा जब हम किसी सेटिस्फाइड कस्टमर को एक डिस्ट्रीब्यूटर में कन्वर्ट करते हैं तो ये आ, हमारा बिजनेस कई गुना आगे बढ़ सकता है। आ, साथ ही साथ हम लोग रेफरेंस भी ले सकते हैं। अगर संतुष्ट ग्राहक है आपका तो उससे आप और तीन चार पांच कस्टमर्स का रेफरेंस भी ले सकते हैं। आप इनफैक्ट कई जगह पे तो आप उनका नाम लेके लोगों को कॉल कर सकते हैं कि अरे मैंने राम कुमार जी को प्रोडक्ट दिया था, उनको बहुत अच्छा लगा तो उन्होंने आपका नंबर दिया है। देखिए, मैं आपसे कुछ खरीदने बेचने की बात नहीं करूंगा, आपको आप जबरदस्ती नहीं है आपको कुछ खरीदना है, लेकिन ये जानकारी आपको राम कुमार जी देना चाहते हैं क्योंकि उनको बहुत अच्छा लगा है। मैं मुझे दस पंद्रह मिनट लगेंगे आपको ये चीजें बताने के लिए, और नहीं समझ में आएगा तो कोई बात नहीं सर। तो इस तरह से अगर आप बात करेंगे, या आप उनको राम कुमार जी को खुद भी कह सकते हैं कि आप अगर मुझे पांच सक्सेसफुल रेफरल्स दे देंगे इन प्रोडक्ट्स के तो मैं आपको एक प्रोडक्ट फ्री दूंगा, आपको मैं एक एलोस्टीन फ्री दूंगा, एक नोवास्टीन फ्री दूंगा। तो वो फ्री के चक्कर में वो डेफिनेटली चार पांच लोगों को रेडी कर देगा प्रोडक्ट को यूज करने के लिए, क्योंकि वो एज अ संतुष्ट ग्राहक लोगों से बात कर रहा है, वो एज अ प्रमोटर बात नहीं कर रहा, वो एज अ संतुष्ट ग्राहक बात कर रहा है। हमारे साथ बिजनेस को प्रमोट करने में एक चैलेंज ये भी आता है कि हम लोग प्रमोटर की तरह बात करते हैं, हम लोग बिजनेस ओनर्स की तरह बात करते हैं, लेकिन एक संतुष्ट ग्राहक के दृष्टिकोण से बात नहीं करते। जब आपको किसी से बात करनी है तो एक संतुष्ट ग्राहक के दृष्टिकोण से बात करनी है। आपको एज अ सेटिस्फाइड कस्टमर लोगों से बात करनी कि मैं खुद कंज्यूमर हूं, मुझे अच्छा लग रहा है प्रोडक्ट आप यूज, उनको ये बताने की क्या जरूरत है कि आप बिजनेस कर रहे हैं। आपको उनको शुरू में ये बताने की क्या जरूरत है कि आप नेटवर्क कर रहे हैं। आप उनको बताइए कि ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मैं खुद यूज करता हूं, मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये जब आप बोलेंगे तो आप एक कस्टमर के दृष्टिकोण से आप सामने वाले से बात कर रहे हैं तो उसका फायदा अलग होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रेनेटस नोवा 1794 पे अगर हम लेते हैं तो हमारा जो मार्जिन है इस पे वो 327 रुपीज का है अगर एमआरपी पे Retail करें तो। नोवास्टीन 640 पे अगर हम एमआरपी है तो इस पे अगर हम डीपी पे लेते हैं तो मार्जिन एक सौ सत्ताईस रुपए का बैठता है। एलोस्टीन का मार्जिन 63 रुपीज का है। जैन प्रो का मार्जिन 324 रुपीज का है। हेयर क्लेंजर का मार्जिन 361 रुपीज का है। इस तरह से हमारा अलग अलग प्रोडक्ट्स का मार्जिन अलग अलग है। बॉडी हेयर क्लेंजर का 361 का है, हैंड वॉश का 237 का, बॉडी क्लेंजर का 356 का, काढ़ायु का दो सौ पच्चीस रुपए का, इम्यूजन का नौ सौ नब्बे रुपए का हमारा Retail प्रॉफिट होता है। तो ये अलग अलग प्रोडक्ट्स पे अलग अलग Retail प्रॉफिट हमारी होने की संभावना है। अभी क्या है कि अगर हम एक कस्टमर बनाते हैं और एक कस्टमर को हम ये नौ सारे के सारे प्रोडक्ट्स अगर अगर हम देते हैं, उनको नौ के नौ प्रोडक्ट्स देते हैं एमआरपी पे, तो हमारा एक कस्टमर के ऊपर तीन सौ दस रुपए का Retail मुनाफा होता है। अगर हम एमआरपी पे दस कस्टमर बनाते हैं और दसों को ये नौ नौ प्रोडक्ट्स देते हैं तो तीस हजार रुपए का Retail मुनाफा होता है। और अगर हम बीस कस्टमर्स बनाते हैं तो और बीसों कस्टमर्स को हम ये नौ के नौ प्रोडक्ट्स देते हैं तो हमारा साठ हजार रुपए का Retail प्रॉफिट होता है। अब एक बार को लगता है कि भाई हम हर किसी को तो एमआरपी पे नहीं दे सकते या हर बार तो नहीं दे सकते, हमें उनको बाहर बाद में चल के डिस्काउंट भी देना पड़ता है, या हम कभी कभी किसी किसी कस्टमर किसी किसी कस्टमर को हम डिस्ट्रीब्यूटर में कन्वर्ट कर देते हैं, फिर क्या करें। तो ऐसे में आप ये सोच सकते हैं कि अगर आपने आ, या आपने बीस कस्टमर बनाए हैं और बीस में से अगर आपने दो को कन्वर्ट कर दिया है डिस्ट्रीब्यूटर में, तो वो जो खाली जगह रह गई उस जगह पे दो नए कस्टमर्स बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बीस कस्टमर्स अगर आप मेंटेन करेंगे तो एक हेल्दी इनकम आपकी होगी। मैं कहता हूं अगर साठ हजार रुपए की नहीं भी होती है, मान लीजिए हर प्रोडक्ट हर कस्टमर हर प्रोडक्ट नहीं लेता, ये भी हो सकता है। ये भी हो सकता है कि आपको उसको एमआरपी पे ना Retail कर पाए, पांच परसेंट दस परसेंट डिस्काउंट देना पड़े। भाई साठ हजार रुपए इनकम नहीं होगी तो तीस हजार रुपए होगी, तीस हजार नहीं होगी पंद्रह हजार होगी, साढ़े सात हजार होगी, मैं मैं कहता हूँ चार हजार रुपए होगी, ढाई हजार रुपए होगी। ये ढाई हजार रुपए में आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल या हो सकता है आपका मोबाइल का खर्च, ये हर सप्ताह निकलेगा, हर महीना निकलता रहेगा। तो आप सोचिए कि आ, ये जो तीन हजार, चार हजार, पांच हजार या सात हजार की, मैं बीस मैं अगर आपने बीस कस्टमर बना के सात हजार रुपए भी आपकी हर महीने इनकम आती है, मान लीजिए ये बीस कस्टमर महीने के हैं, महीने में एक बार आपसे प्रोडक्ट लेते हैं और सारे के सारे लेते हैं, तो आपकी सात आठ हजार रुपए तो इनकम हो सकती है। साठ हजार नहीं मानते, लेकिन बीस कस्टमर बनाने हैं और सारे के सारे प्रोडक्ट्स उनको देने हैं, तो अगर आप सारे के सारे प्रोडक्ट देते हैं तो साठ हजार साठ हजार की इनकम संभव है। मैं आपको बता रहा हूँ संभव है। कहीं कहीं आप ये साठ हजार की भी इनकम कर सकते हैं, हो सकता है हम हमेशा के लिए ना कर पाए लेकिन कर सकते हैं। तो ये साठ हजार से थोड़ा डिस्काउंट आप देंगे, पचपन हजार, साठ पचपन हजार, पचास हजार, पैंतालीस हजार, चालीस हजार, पैंतीस हजार, तीस हजार, पच्चीस हजार, बीस हजार, पंद्रह हजार, दस हजार रुपए की इनकम आराम से कर सकते हैं। अगर आप ये दस हजार रुपए की इनकम यहाँ से करते हैं बीस कस्टमर बना के और बीसों कस्टमर को नौ प्रोडक्ट देकर अगर आप यहाँ पर इस चीज के ऊपर फोकस करते हैं, आप किसी भी चीज पे फोकस तो करके देखिए, वो चीज होगी डेफिनेटली, लेकिन फोकस ही नहीं करेंगे तो होगी नहीं, संभावना ही नहीं है। लेकिन फोकस करके तो देखिए, अगर आप इस चीज को करते हैं, अगर आपकी आठ से दस हजार रुपए भी हर महीने इनकम होती है तो कुछ जा तो नहीं रहा है ना, कुछ आ रहा है। आता अच्छा कि जाता अच्छा? डेफिनेटली आता हुआ अच्छा। तो आपने मेहनत एक बार की थी Retail कस्टमर बनाने में, लेकिन उससे अगर आपके पास हर महीने आठ से दस हजार रुपए आ रहे हैं तो ये तो बहुत बढ़िया बात है। और जिसके पास भी पैसे आते हैं ना, वो business business में टिका रहता है। आपको अगर इस business से Retail की मदद से भी अगर आठ से दस हजार रुपए आ रहे हैं तो आप इस business को छोड़कर कहीं नहीं जाएंगे। पैसे आ रहे हैं तो क्यों जाएंगे?
तो आप कोशिश करिए कि आपके हर टीममेट की दस से पंद्रह कस्टमर्स, बीस कस्टमर्स हों, और आप देखिए कि इवन इफ एडिंग पीपल, कभी-कभी क्या होता है, नेटवर्क का काम है ऐसा कि कभी-कभी लोगों के जुड़ने की स्पीड बढ़ जाती है, कभी-कभी लोगों के जुड़ने की स्पीड कम भी हो सकती है। तो ऐसा होने पर क्या होता है कि कभी-कभी जुड़ने की स्पीड कम या ज्यादा हो जाने पर आ, हमारे रैंक के ऊपर बहुत प्रभाव आ जाता है। लेकिन अगर आप Retail की इनकम के ऊपर ध्यान देंगे तो इससे क्या होगा कि आपकी जो रैंक है वो मेंटेन रहेगी, लोगों के जुड़ने की स्पीड कम हो या ज्यादा। आप ऐसा भी देखेंगे, इनफैक्ट अगर आपने Retail को अच्छी तरह से पकड़ लिया है टीम में, तो आप देखेंगे कि लोग नए नए नहीं भी जुड़े ना किसी किसी सप्ताह, तो भी आपका रैंक गिरेगा नहीं, तो भी आपका मतलब ये इतना स्थायी business है, इतना फाउंडेशन में स्ट्रांग business है कि लोग बोलते हैं ये जोड़ने वाला काम, ये एक्चुअली एक Retail कस्टमर बेस बनाने वाला काम है। जिसको भी आप, अच्छा आप खुद ही बताइए कि आपकी टीम में जितने भी लोग हैं आज की डेट में, अगर हर कोई एलोस्टीन यूज करने लगे, हर कोई नोवास्टीन, हर कोई जैन जैनटच की पूरी रेंज इस्तेमाल करने लगे, हर कोई काढ़ायु और इम्यूजेंट इस्तेमाल करने लगे, तो आपका टर्नओवर क्या तीन गुना नहीं हो जाएगा, चार गुना, पांच गुना नहीं हो जाएगा? विडंबना यह है कि हमारे जुड़े हुए लोग प्रोडक्ट यूज नहीं कर रहे। अगर जुड़े हुए प्रोडक्ट लोग प्रोडक्ट यूज करेंगे और और लोगों तक प्रोडक्ट पहुंचाएंगे तो आपका business टेन एक्स हो जाएगा, दस गुना हो जाएगा। जुड़े हुए लोगों से business चार गुना पांच गुना हो जाएगा अगर वो लोग ही प्रण ले लें कि वो लोग सारे प्रोडक्ट्स घर पे इस्तेमाल करेंगे और उन प्रोडक्ट्स का प्रचार वो सैंपलिंग के तौर पे, डेमोन्स्ट्रेशन के तौर पे बाहर भी करेंगे। और दूसरी बात यह है कि जब आप Retail करते हैं तो आपको बहुत सारी आशीर्वाद भी मिलते हैं, बहुत सारी ब्लेसिंग्स भी मिलती है, बहुत सारा प्यार मिलता है, सराहना मिलती है लोगों की, क्योंकि जब लोगों को फायदा हो जाता है प्रोडक्ट से तो वो आपको बहुत प्यार देते हैं, बहुत इज्जत देते हैं, बहुत मान सम्मान देते हैं। मेरे साथ ऐसा हुआ है कि एक गैंग्रीन के व्यक्ति थे जिनको गैंग्रीन था, आ, मेरे फादर की उम्र के थे, लेकिन जब मैं उनके घर जाता तो वो उठ के खड़े हो जाते थे माँ सम्मान में, और वो मुझे एकदम मतलब ऐसे अपने बेटे से भी ज्यादा तवज्जो देते थे मुझे। और मुझे मुझे आ, मतलब मेरे फादर से भी वो एक बार मिले थे तो वो उनका पैर छू रहे थे, जबकि वो दोनों एक एक ही एज के हैं। तो आप सोचिए कि कितना ज्यादा सम्मान आपको यहाँ मिल सकता है अगर इन प्रोडक्ट का फायदा Retail के जरिए आप किसी तक पहुंचा दे तो। अभी क्या है कि कुछ बुनियादी चीजें हमें समझने की जरूरत है कि network is equal to stability and security, retail is equal to profitability. तो आप प्रॉफिटेबल हैं या नहीं है, आ, आ, आपके रैंक के अनुसार ही आपको देखने की जरूरत है। आप बहुत सारे लोगों को लगता है कि हम डायरेक्टर 250 बन जाएंगे तब हमारे पास पैसे आएंगे। जब वो डायरेक्टर 250 बन जाते हैं तब उनको लगता है डायरेक्टर 500 बनने पे पैसे आएंगे। वो जब डायरेक्टर 500 बन जाते हैं तो लगता है जब डायरेक्टर 1000 बनेंगे तो पैसे आएंगे। जब डायरेक्टर 1000 बन जाते हैं तो उनको लगता है एग्जीक्यूटिव बनने पे पैसे आएंगे। एग्जीक्यूटिव बन जाते हैं तो लगता है कि अरे यार जब हम सीनियर एग्जीक्यूटिव बन जाएंगे तब पैसे आएंगे। सीनियर एग्जीक्यूटिव बनने के बाद अगले रैंक पे सोचते हैं कि भाई इस रैंक पे चले जाएंगे तब पैसे आएंगे। तो <laughs> तो क्या होता है कि एक विशियस साइकिल कंटिन्यू होती है। आप जिस रैंक पे हैं उस रैंक पे जितनी इनकम होनी चाहिए उतनी है क्या आपकी? अगर नहीं है तो सोचने की जरूरत है, नहीं है तो आपको Retail के ऊपर काम करने की जरूरत है। इसके अलावा ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट आपको समझना पड़ेगा। आपको ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, आपको ग्रॉस प्रॉफिट के ऊपर नहीं नेट प्रॉफिट के ऊपर फोकस करना है कि आप किस तरह से अपनी आमदनी को बढ़ा सकें। जो आपके पास इनकम आ रही है वो आपकी आमदनी नहीं है, क्योंकि उसमें से खर्च भी होना है। तो आपकी इनकम के में खर्च हटने के बाद जो बचता है वो आपका एक्चुअली प्रॉफिट है। आपको उसको बढ़ाने के ऊपर फोकस करना है। और we profess that one should not depend upon a single source of income. हम लोगों को बताते हैं कि सिंगल सोर्स ऑफ इनकम के ऊपर निर्भर मत हो जाओ, लेकिन वो हम खुद ही सिर्फ टर्नओवर बोनस के ऊपर निर्भर हैं। तो सिर्फ टर्नओवर बोनस के पीछे मत रहिए, अब Retail इनकम और बाकी की जितनी इनकम है उसके ऊपर भी फोकस करिए। आप जब Retail कर रहे हैं तो आप समझाइए कम दिखाइए ज्यादा, समझाइए कम दिखाइए ज्यादा, और टच एंड फील दीजिए लोगों को। जितना ज्यादा टच एंड फील देंगे उतना ज्यादा प्रोडक्ट का एहसास कर पाएंगे। वो प्रोडक्ट जितना ज्यादा एहसास कर पाएंगे उतना ज्यादा प्रोडक्ट को यूज करना चाहेंगे, क्योंकि कोई भी चीज जब हम टच एंड फील कर लेते हैं तो उसका डायरेक्ट एहसास हमें हो जाता है। सुनी सुनाई बात पे लोग विश्वास कम करते हैं, नहीं करते हैं। तो आप लोगों को सुनाइए कम, दिखाइए ज्यादा, और और दिखाने के बाद उनको महसूस कराइए, प्रोडक्ट को टच एंड फील कराइए। इसके अलावा आप देखिए कि बहुत सारे लोगों को ऑनलाइन प्रोडक्ट्स में दिक्कत आती है, ऑनलाइन प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं, ये वो फलाना ठिकाना। देखिए पोलियो का वैक्सीन जो है पोलियो होने के पहले देते हैं, कोरोना का वैक्सीन कोरोना होने के पहले देते हैं, हेपेटाइटिस का जो वैक्सीन है वो हेपेटाइटिस होने के पहले देते हैं। तो आपको ये जो लोग प्रोडक्ट ऑनलाइन देखेंगे उसके पहले उन लोगों को बता दीजिए ना कि आपको ऑनलाइन प्रोडक्ट्स नजर आएंगे, आपको उसके ऊपर ध्यान नहीं देना क्योंकि बहुत सारी धांधलेबाजी चल रही है। और आपके पास रेनाटस का बिल आएगा जहां से वहीं से ओरिजिनल प्रोडक्ट है। मान लीजिए आप आपने सैमसंग का या एप्पल का मोबाइल खरीदा, और एप्पल का मोबाइल खरीदा, खरीदने के बाद कुछ गड़बड़ आई, और गड़बड़ आने के बाद आप सर्विस सेंटर में गए, सर्विस सेंटर में आपने मोबाइल दिया, और मोबाइल देने के बाद आपसे पूछेगा भाई आपका बिल कहाँ है, बिल दिखाइए। तो आप आप बोलेंगे नहीं बिल तो हमने एप्पल का, एप्पल से तो बिल है मिला ही नहीं हमको, हमने तो राम कुमार श्याम कुमार से लिया था। तो बोलेगा नहीं नहीं वो आप कंपनी का बिल दिखाइए जी, बिल दिखाइए आप। तो आप देखिए कि जब रेनाटस के बिल पे आज जब आपको रेनाटस का प्रोडक्ट मिलेगा तभी वो रेनाटस का है। अगर रेनाटस के बिल के ऊपर रेनाटस का प्रोडक्ट नहीं मिल रहा तो वो रेनाटस का नहीं है। आपसे कोई भी अगर पूछता है कि भाई ये प्रोडक्ट हमें वहां दिख रहा है, वहां दिख रहा है, वहां दिख रहा है, तो आप बोलिए रेनाटस का बिल मिलेगा क्या? आप उनसे एक ही सवाल पूछिए, रेनाटस का बिल मिलेगा क्या? अगर रेनाटस का बिल मिलेगा तो ही रेनाटस, तो ही वो प्रोडक्ट रेनाटस का है, नहीं तो नहीं है। आप खुद ही सोचिए कि आपके आधार कार्ड के ऊपर आपके पापा का नाम लिखा है कि किसी और के फादर का नाम लिखा है?
आपके आधार कार्ड पे तो आपके पिताजी का नाम लिखा है ना, आपके हस्बैंड का नाम लिखा रहेगा, आपके आधार कार्ड पे किसी और के पापा का नाम तो लिखा नहीं रहेगा। तो आपके रेनाटस के बिल में अगर रेनाटस का ही बिल नहीं है, रेनाटस का प्रोडक्ट नहीं है, फिर वो तो आप खुद की बात खुद समझिए। इसके बारे में एक विशेष चर्चा करेंगे हम लोग एक, एक सब्जेक्ट पे। अब हम बात करते हैं कि ओपनिंग कैसे करनी है, कि लोगों को बात करने की शुरुआत कैसे करनी है, आपने लोगों को कहना क्या है ताकि आप उनको Retail कस्टमर्स में कन्वर्ट कर सके। आप उनको ये कह सकते हैं कि अगर आपको मैं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताऊं जो किफायती भी है और किफायती होने के साथ साथ वो अच्छी क्वालिटी का भी है, तो आप कौन सा यूज करना पसंद करेंगे? जो आप यूज कर रहे हैं घर पे वो, या जो मैं बताऊंगा वो? जो मैं बताऊंगा वो ज्यादा किफायती भी है और वो ज्यादा क्वालिटी वाइज भी अच्छा है। तो क्वालिटी प्रोडक्ट किफायती दाम में इस्तेमाल करना पसंद करेंगे या आप महंगा प्रोडक्ट यूज करना पसंद करेंगे? तो स्वाभाविक सी बात है कि ये सवाल ही इस तरह से फ्रेम किया गया है कि हर कोई कहेगा कि हम तो किफायती प्रोडक्ट इस्तेमाल करना पसंद करेंगे, हम तो वाजिब दाम में अगर किफायती प्रोडक्ट हमें क्वालिटी प्रोडक्ट मिले तो हम तो वही इस्तेमाल करना चाहेंगे। तो आप उनसे समय ले सकते हैं कि आप मुझे समय दे दीजिए, मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे ये ये काम कर सकते हैं। फिर आप उनसे समय लेकर उनको डेमोन्स्ट्रेशन दिखा दीजिए, प्रोडक्ट्स के बारे में थोड़ा बता दीजिए, प्रोडक्ट्स को कैसे यूज करना है, प्रोडक्ट कैसे कॉन्सेंट्रेटेड है, प्रोडक्ट किस तरह से प्रोडक्ट यूज कराएंगे तो किफायती उनको पड़ेगा, ये समझा दीजिए। क्वालिटी तो प्रोडक्ट की डेफिनेटली है, तो जैसे यूज करेंगे, टच एंड फील करेंगे, उनको पता चल जाएगा। तो इस तरीके से आप ये सवाल पूछ के लोगों को अपनी बात सुनने के लिए आप राजी कर सकते हैं। और एक बार बात सुनने के लिए वो राजी हो जाते हैं, उसके बाद आपको किस तरह से आगे बढ़ना है इसकी आपको प्रैक्टिस पहले कर लेनी है, और प्रैक्टिस करने के बाद फिर मैदान में उतरना है, क्योंकि बिना पढ़ाई किए अगर आप एग्जाम में जाएंगे तो फेल होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। इसके अलावा दूसरी चीज जो आप उनसे कह सकते हैं आ, वो ये है कि आप अपने खर्च में से इनकम करना चाहते हैं क्या? आ, कोई कोई बोलेगा अरे भाई खर्च से कैसे इनकम हो सकती है? बोले मेरे पास एक तरीका है जिससे खर्च से इनकम हो सकती है, करना चाहें तो बताइए। तो कहेगा हाँ बस मैं तो जानना चाहता हूँ, बताइए कैसे होती है। तो उससे कुछ कुछ ऐसी बातें करिए कि उनके जानने की इच्छा जो है, उनकी जिज्ञासा जो है बढ़ जाए, और जिज्ञासा बढ़ने के बाद वो आपको एक समय दे दें, और जिस समय पे जाकर आप उनसे बात करके उनसे प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में बात कर लें। तीसरी चीज जो आप उनसे कह सकते हैं वो ये है कि क्या आप अपनी आप क्या आप अपनी फैमिली को केमिकल फ्री लाइफ देना चाहते हैं? क्योंकि आज हमारे इर्द गिर्द हर प्रोडक्ट में थोड़ा ना थोड़ा केमिकल है। आज लोग जो प्रोडक्ट को बनाने वाले लोग हैं वो प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ में ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी लाइफ में उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है, उनको अपने प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ में इंटरेस्ट है। हर प्रोडक्ट में प्रिजर्वेटिव के नाम पे दुनिया भर का कचरा डालते हैं ताकि वो प्रोडक्ट जो है वो सही रहे। आप देखिए कि किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में मान लीजिए सौ रुपए में बिकने वाला प्रोडक्ट तीस रुपए में बन के तैयार हो जाता है। अब तीस रुपए में जो प्रोडक्ट बन के तैयार हो रहा है उसमें क्या काजू बादाम पिस्ता डालेगा वो, आप खुद ही बताइए, क्या काजू बादाम पिस्ता डालेगा? काजू बादाम पिस्ता क्या तीस रुपए में आएगा? संभव ही नहीं है।
तो ये तीस रुपए में आपको सिर्फ चूना लगाते हैं, क्योंकि चूना इतना सस्ता है कि वो चूना लगा सकते हैं आपको तीस रुपए में, तो वो आपको चूना लगा देते हैं। और उसके और वो जो ओरिजिनल प्रोडक्ट वो बता रहे हैं कि वो दे रहे हैं, उसके एवज में वो बहुत सारे केमिकल्स का प्रयोग करते हैं जो आपके शरीर में जाने के बाद बहुत सारा नुकसान कर सकते हैं। आज लोगों को, जो लोग नशा नहीं करते उनको भी स्किन कैंसर हो रहा है, तरह तरह का कैंसर हो रहा है। आज डेली बेसिस में बारह से पंद्रह प्रोडक्ट हमारे स्किन के ऊपर लगते हैं। मैं आपको बताऊं, वो जो हम बर्तन धोते हैं ना जिससे, तो उसके ऊपर बर्तन धोने का जो साबुन होता है उसकी एक परत जम जाती है। आप किसी भी रेस्टोरेंट में जाइए, आप देखिए वहां गर्म पानी से जो बर्तन धुलते हैं, लेकिन हमारे घर में गर्म पानी से नहीं धुलते, क्योंकि वो जो केमिकल है वो गर्म पानी से धोने से वो केमिकल चला जाएगा। कभी भी कोई फूड इंस्पेक्टर होता है तो वो फूड इंस्पेक्टर जाके सबसे पहले जाता है और वो पानी चेक करता है कि गर्म है या नहीं, जहां पर बर्तन धुल रहे हैं। तो आप खुद ही सोचिए कि होता क्या है कि जब हमारे घर के अंदर बर्तन धुलते हैं उस उस बर्तन मांजने वाले साबुन से, तो उसके बाद सबसे प्लेट जब साफ हो गई, साफ प्लेट में गर्म सबसे पहले क्या पड़ता है? खाना। अब जब साफ प्लेट पे खाना पड़ेगा सबसे पहले, तो उस खाने के अंदर वो केमिकल मिलेगा और कहाँ जाएगा? हमारे पेट में, और उससे हमारा दुनिया भर का नुकसान हो सकता है। इस तरह का अदृश्य नुकसान आपका डेली बेसिस पे हो रहा है। जो आप पाउडर यूज कर रहे हैं, जो आप साबुन यूज कर रहे हैं, जो आप शैम्पू यूज कर रहे हैं, अलग अलग तरह के। तो अगर आप इससे केमिकल लाइफस्टाइल से बचना चाहते हैं, आप अपने बच्चों को, अपनी वाइफ को, अपने मदर फादर को केमिकल लाइफस्टाइल से बचाना चाहते हैं, तो मेरे पास उसका एक बहुत जबरदस्त उपाय है। आप मुझसे मिलिए, मैं आपको बताता हूँ। और आपका बताते समय आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका कॉन्फिडेंस बहुत जबरदस्त होना चाहिए। ये सारी चीजें जूम में सिखाना मुश्किल है, लेकिन ये चीजें होनी चाहिए। या आप अपने अपलाइन के साथ इस चीज को बेहतर करने के लिए संपर्क करें। आ, साथ ही साथ आप लोग, आप उनसे पूछेंगे कि देखिए राजा महाराजा क्या खाते थे, वो तो बहुत ताकतवर होते थे ना राजा महाराजा, सत्तर सत्तर साल की उम्र में उनके बच्चे होते थे, तो उनका प्रजनन तंत्र भी अच्छा होता था, पंद्रह पंद्रह केजी की तलवार लेकर वो दिन भर लड़ाई करते थे। तो वो जो राजा लोग खाना खाते थे ना, वो है मेरे पास, वो मुझे पता चल गया। मैं बहुत ही मतलब भाग्यशाली हूं, मैं अपने मतलब बहुत ही बाई चांस मुझे पता चल गया कि वो जो राजा लोग जो खाना खाते थे वो क्या था। अगर आप चाहें तो मैं आपको बता सकता हूं। आपको क्या लगता है, जानना चाहेगा वो? <laughs> डेफिनेटली जानना चाहेगा, क्योंकि कोई एक ऐसी खुराक जिससे उसका शरीर भी बेहतर रहे, बीमारियां दूर रहे और उसके अंदर प्रजनन की और बाकी सारी शक्तियां रहे, ये उसको जरूर चाहिएगा। तो ये चीज के लिए वो आग्रही हो सकता है और आग्रही होके आपके पास आ सकता है आपकी बात सुनने के लिए। इसके बाद पांचवी चीज जो आप कह सकते हैं वो ये है कि आप डेली बेसिस पे आपके आसपास बहुत सारे हेल्थ हैजार्ड्स हैं, आपके घर पे ही आपके मौत का सामान तैयार है, आप क्या उससे बचना चाहते हैं? इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, वो एग्जाम्पल्स अगर आप सीख लें, जान लें, समझ लें तो बड़ी आसानी से आप उनको प्रोडक्ट को सुनने के लिए, प्रोडक्ट के बारे में जानने के लिए उनके मन में इच्छा पैदा कर सकते हैं। क्योंकि एक बार आप उनके मन में प्रोडक्ट को जानने के लिए इच्छा पैदा कर लेंगे तो आपका काम बाकी का बहुत आसान हो जाएगा। तो आ, ये तो टैगलाइन है, अगर तय करनी है लंबी दूरी, दूरी तो Retail है जरूरी। तो ये रेनाटस वेलनेस की टैगलाइन है, अगर तय करनी है लंबी दूरी तो Retail है जरूरी। तो ये कह के मैं आज के सेशन को यहीं विराम देता हूँ। आशा करता हूँ कि आज के सेशन में आपको चीजें समझ में आई है, आप इसको अप्लाई करेंगे और अप्लाई करके आप इसको, इसको business में अप्लाई करके आपके business को मल्टीप्लाई करेंगे।